भारत म्यानमार सीमा इसका फैंसिंग शुरू की कर दिया है 30 किलोमिटर फैंसिंग समाप्थ हो चुका है स्टेटेजिक जगो पर CRPF को सफलता पूर्वक लॉंच करने का कारेकरम भी समाप्थ कर दिया है हमने जो गुस्पैट होती थी उसको रोकने के लिए म्यानमार और भारत के बीच में जो आवाजाही का एक समझोता था उसको भारत की और से रद करकर सिर्फ विजा के बेज़ पर ही आज़ा सकेंगे एक आनून भी लाए कई सारे सुरक्सा लेप्सिस थे मतलब छीद्र थे इतने बड़ी सिमा पर उसको पूरा करने का काम भी किया गया है सर आप जब पिछली बार मनिपूर गये थे पिछले साल तो आपने कहा था आप 15 दिन में वापस जाएंगे और आपके आने के बाद वेव्ज में वाइलन्स हो रहे हैं माँ पर अबी डीसेंटली भी हुए ग्यारे लोग की हत्या हुई है तो इसको लेके क्या आप एक रूमर भी चल रहा था कि चीफ मिनिस्टर को रिजाइन करने बोला है उसको लेके उसके बाद गवर्नर के घर पे रूमर बोला इसलिए सर और वहां पे गवर्नर हाउस में भी काफी पत्रा हुआ जो हम कहीं और नहीं देखते हैं किसी देश के किसी हिस्से में तो मनिपूर के लिए क्या स्ट्राटेजी है हंड्रे डेज में दिखे जहां तक मनिपूर का सवाल है सौ दिन में हमने जो ये गटनाओं का मूल है भारत म्यानमार सिमा इसका फैंसिंग शुरू की कर दिया है 30 किलोमिटर फैंसिंग समाप्त हो चुका है और पूरी 1500 किलोमिटर से ज्यादा जो सिमा है इसको फैंसिंग करने का बजेट भारत सरकार ने एप्रूव कर दिया है एक नमबर दो हमने वहाँ पर स्टेटेजिक जगों पर सियार पी एप को सफलता पूर्वक लॉंच करने का कारेकरम भी समाप्त कर दिया है नमबर तीन हमने जो गुस्पैट होती थी उसको रोकने के लिए म्यानमार और भारत के बीच में जो आवाजाही का एक समझोता था उसको भारत की और से रद करकर सिर्फ विजा के बेज़ पर ही आजा सकेंगे एक आनून भी लाए है नमबर चार कई सारे सुरक्षा लेप्सिस थे मतलब छीद्र थे इतनी बड़ी सिमा पर उसको पूरा करने का काम भी किया गया है अभी हाली के दिन में दो गटनाए तिन दिन तक हिंसक गटनाए हुई इसको छोड़कर विगत तिन मैनों में कोई बड़ी गटनाए नहीं हुई थी अब मनिपुर में अभी भी तिन दिन से सांती है मुझे आसा है कि हम इस पर बहुत अच्छे से कंट्रोल ले पाएंगे स्थानिय दोनों जातियों से हमारा समवाद भी है क्योंकि नसलिय हिंसा है जब तक समवाद होकर दोनों के बीच में समादा नहीं होता कोई परिणाम नहीं निकल सकता हम कूकी ग्रूप के भी चर्चा करे हैं और मताई ग्रूप से भी चर्चा करे हैं और आने वाले दिनों में लगबग लगबग सभी प्रकार के प्रयास करने के लिए हमने हमारा रूड मेप बना है सर क्यूंकि अभी आपने मनेपूर का जिकर किया और कल सरकार के द्वारा एक इनिशेटिव लिया गया था कि जो अफॉर्डबल कोमोडिटीज वहां के लोगों को और दी जाएगी और सेंटर्स और बनाए जाएगे सर इससे आम जनता को कितना फायदा और कितने लोग इसका बेनेफिट ले पाएंगे दिखे वहाँ पर एक रोड ब्लॉक कर दिया गया था अब ब्लॉकेज जैसा कोई प्रॉब्लेम नहीं है परन्तु जो बीच में घटना हूँ इसके कारण ट्रांस्पोर्टर भाई वहां से जाना मुनासिब नहीं समझते हैं तो हमने कैंद्रियस सैनिक बलो के जिले जो हमारे राशन की दुकाने हैं अठारा दुकाने नहीं खुली है और खोलने का नेने किया है और पूरानी सभी दुकानों से आम जनता को उचीत दाम पर सारी चीजे लगबख सौच चीजों का लिष्ट बनाया जिसमें टूटपेस, ब्रस, साबून इस सारी चीजे भी है खाने पीने की अमूमन सभी व्यवस्ता है वो एक राहत दर पर मिलने की सुरुआत होगी इससे निच्ची तुरुप से महंगाई निचे लाने में सफलता मिलेगी और जो गरीब तपका है उसको राहत दर पर सारी सामगरिव लब दोगी ये सिर्फ गरीबों के लिए हर ना